Welcome to S academy. इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं अप्रैल मंथ के करंट अफेयर के क्वेश्चन, जो कि आपके बेस्ट 300 के क्वेश्चन में से पार्ट फर्स्ट है। ये वीडियो है जिसमें हम लोग सारे क्वेश्चन top one liner के फॉर्म में देखते हैं और ये सारे क्वेश्चन आपको हिंदी में मिलने वाले हैं। और इस वीडियो का PDF हमारे Telegram ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप में जाने के लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ से जुड़ सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। और वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको और भी ऐसे नोटिफिकेशन मिलता रहे वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार के अनुसार जम्मू कश्मीर में कितने साल से रहने वाले नागरिकों को डोमिसाइल के हकदार होंगे? तो अगर कोई भी व्यक्ति जम्मू कश्मीर में रहता है तो वो कितने वर्ष तक रहने पे उसे डोमिसाइल माना जाएगा? तो 15 साल तक के रहने वाले व्यक्ति को डोमिसाइल का हकदार दिया जाएगा। भारत सरकार के अनुसार एक्सपोर्ट प्रमोशन कैपिटल गुड्स और ड्यूटी फ्री आयात प्राधिकरण जैसी निर्यात योजनाओं को कितने साल के लिए बढ़ाया जाएगा? तो ये सभी एक साल के लिए बढ़ाया जाएगा। और इसका जो सूचना आया है, भारत सरकार ने एक्सपोर्ट प्रमोशन कैपिटल गुड्स को बढ़ाएगा और ड्यूटी फ्री आयात को भी बढ़ा देगा। ऑटिज्म जागरूकता दिवस ये प्रतिवर्ष कितने दिन को मनाया जाता है? 2 अप्रैल को हर वर्ष मनाया जाता है ऑटिज्म जागरूकता दिवस। कौन सी संस्था है जिसने भारत में सौर ऊर्जा के माध्यम से बिजली उत्पादन के कारोबार में अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड और टोटल SA के बीच संयुक्त उद्यम के गठन को मंजूरी दे दी है? इसका नाम है भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग और यही कंट्रोल करता है जितने भी एग्रीमेंट होते हैं सौर ऊर्जा के बीच में भारत सरकार के द्वारा। केंद्र सरकार ने कोविड-19 वैश्विक महामारी के मद्देनजर मनरेगा मजदूरी में औसतन कितने रुपए की वृद्धि की है? यानी अभी मनरेगा में जितने पैसे मिलते थे उससे ज़्यादा कर दिया गया है और इसमें 20 रुपये का बढ़ोतरी किया गया है केंद्र सरकार के द्वारा, जो कि कोविड-19 के कारण ये देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने हाल ही में किस देश की पार्टियों से कोरोना वायरस महामारी से निपटने के लिए और पूरे देश में मानवीय सहायता सुनिश्चित करने के लिए वास्तव तत्काल संघर्ष विराम का आग्रह किया है? तो ये देश है अफगानिस्तान। अगला क्वेश्चन है, वह क्रिकेट बोर्ड जिसने हाल ही में कोविड-19 महामारी से पड़ने वाले वित्तीय प्रभाव का सामना करने के लिए 6 करोड़ 10 लाख पाउंड की वित्तीय पैकेज का घोषणा किया है? तो ये है इंग्लैंड का क्रिकेट बोर्ड जिसका नाम है England and Wales cricket board. हाल ही में केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय बचत प्रमाण पत्र यानी NSC की दर को 7.9% से घटाकर कितने परसेंट कर दिया है? तो 7.9% से घटाकर अब ये कर दिया गया है 6.8%। किस राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अनुसार कोविड-19 महामारी के कारण हाल ही में लागू किए गए 21 दिन के लॉकडाउन का कठोरता से अनुपालन के चलते पुराने मैसूर क्षेत्र में कावेरी तथा अन्य नदियों के प्रदूषण में गिरावट आई है? तो ये कौन से स्टेट में पड़ता है? ये पड़ता है कर्नाटक स्टेट में। अगला क्वेश्चन है आपका, कि कौन से राज्य सरकार ने कोविड-19 रोगियों के लिए नेवी द्वारा विकसित मल्टीफीड ऑक्सीजन मैनिफोल्ड यानी मॉम खरीदने का निर्णय लिया है? और ये है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश ने इसे खरीदने का निर्णय लिया है। वह राज्य सरकार जिसने कोविड-19 के 400 से अधिक मामले सामने आने के बाद वायरस के खिलाफ लड़ाई तेज करते हुए एक ऐसी ऑनलाइन पहल शुरू की है जिससे लोग घर बैठे स्वयं को कोरोना वायरस के लिए लक्षणों के आधार पर जांच कर सकते हैं। ये है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र ने ऐसा पहल शुरू किया है। एशियाई विकास Bank यानी ADB हाल ही अनुमान जताया है कि वित्त वर्ष 2021 में भारत की आर्थिक विकास दर घटकर कितने परसेंट रह सकती है? तो ये 4% का अनुमान लगाया गया है एशियन डेवलपमेंट Bank के द्वारा। केंद्रीय वित्त मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार मार्च 2019 की तुलना में मार्च 2020 के सकल जीएसटी राजस्व यानी ग्रॉस जीएसटी रेवेन्यू में कितने परसेंट की कमी देखने को मिल रही है? तो 8% की इसमें कमी मिल रहा है और ये हुआ है कोरोना वायरस के लॉकडाउन के कारण। और ये क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर रहे हैं आपका 1 अप्रैल से लेकर 7 अप्रैल के क्वेश्चन इसमें हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, जो कि आपके 70 से अधिक क्वेश्चन इसमें वीडियो में डाले गए हैं। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद यानी ICMR के अनुसार कोविड-19 की कितने अर्ध उप प्रजातियां भारत में प्रसारित हो रही है? तो कोरोना वायरस के कितने टाइप्स हैं जो कि भारत में यहाँ पे ट्रांसफर हो रहे हैं? तो लगभग ICMR के अनुसार 3 टाइप्स के यहाँ पे प्रजातियाँ प्रसारित हो रही है। जिस राज्य सरकार ने उच्च न्यायालय द्वारा दिए गए निर्देशों के आधार पर नवरत्नालु पेदनलदरिकी इलू कार्यक्रम, ये एक दिशा निर्देशों में संशोधन किया गया है। ये किस राज्य का दिशा निर्देश है? ये है आंध्र प्रदेश का। कौन से राज्य सरकार ने कोविड-19 रोगियों को ऑक्सीजन की आपूर्ति की आवश्यकता को पूरा करने के लिए भारतीय नौसेना विशाखापट्टनम द्वारा विकसित मल्टीफीड ऑक्सीजन मैनिफोल्ड को खरीदने के लिए निर्णय लिया है? तो ये अभी हम लोगों ने देखा, आंध्र प्रदेश ने ऐसा निर्णय लिया है कि वो मोम को खरीदेगा। हाल ही में कौन सी संस्था ने देश में बढ़ते कोरोना वायरस के खतरे को देखते हुए अत्याधुनिक मास्क और सैनिटाइजर से लेकर बायोसूट तैयार करेगा? ये है DRDO और इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में और इसके चेयरमैन है जी सतीश रेड्डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। केंद्र सरकार के आदेश के अनुसार महिलाओं के जनधन खाते में 3 महीने तक हर महीने कितने रुपए की राशि की मदद दी जाएगी? तो जो भी महिलाएं हैं उनका जनधन खाता होगा तो उनके खाते में हर महीने 500 रुपया दिया जाएगा 3 महीने तक कोरोना वायरस लॉकडाउन के कारण। कौन सी संस्था है जिसने कोरोना वायरस से निपटने में 25 देशों की मदद के लिए 14,448 करोड़ का आपात फंड जारी किया है? ये किया है वर्ल्ड Bank के द्वारा। विश्व Bank ने ऐसा 14,448 करोड़ का एक इमरजेंसी फंड होता है, इसको जारी किया है।
अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में डेमोक्रेट पार्टी के उम्मीदवार हैं और दावेदारी जिनका आगे चल रहा है, जो बाइडेन ने कहा है कि इनका नाम है बाइडेन, और इन्होंने कहा है कि कोरोना वायरस संकट का सामना कर रहे कौन से देश को प्रतिबंधों से राहत दी जानी चाहिए। तो इन्होंने कहा है कि ईरान को जो भी प्रतिबंध लगाए गए हैं उस पर थोड़ा सा राहत देना चाहिए। भारतीय रिजर्व Bank यानी RBI के द्वारा 1 अप्रैल से गैर निवासी भारतीयों को निर्दिष्ट सरकारी बॉन्ड में निवेश करने हेतु सक्षम बनाने के लिए कौन सा एक नया चैनल का शुरुआत किया गया है? तो एक नया प्लेटफॉर्म है जो कि शुरू किया गया है RBI के द्वारा। जो भी व्यक्ति भारत में निवेश करना चाहते हैं तो इस चैनल का नाम है fully accessible route. Fully accessible route नाम है इसका। अगला क्वेश्चन है, कौन सी संस्था ने जारी किया है विश्व जल विकास रिपोर्ट? उसके अनुसार जो जलवायु परिवर्तन बुनियादी मानव आवश्यकताओं के लिए जल की उपलब्धता, गुणवत्ता और मात्रा को प्रभावित करेगा, जिससे जल की बुनियादी मानवाधिकार और अरबों लोगों के लिए स्वच्छ जल की उपलब्धता प्रभावित होगी। तो ये किया है संयुक्त राष्ट्र ने यानी यूनाइटेड नेशन ने। और यूनाइटेड नेशन कब फॉर्म हुआ था? ये फॉर्म हुआ था 24 अक्टूबर 1945 को। और इसके जो सेक्रेटरी जनरल है वो है एंटोनियो गुटेरेस। अगला क्वेश्चन है, उड़ीसा दिवस किस दिन मनाया जाता है? उड़ीसा दिवस हर साल 1 अप्रैल को मनाया जाता है। भारतीय रिजर्व Bank की स्थापना दिवस किस दिन मनाया जाता है? ये 1 अप्रैल को हर साल मनाया जाता है। सुकन्या समृद्धि योजना के लिए ब्याज दर 8.4% से घटाकर अब कितना परसेंट कर दिया गया है? ये कर दिया गया है 7.6% और पहले था 8.4%। और ये किया गया है जो कोरोना वायरस के कारण लॉकडाउन हुआ है और उसके कारण जो आर्थिक लॉस चल रहा है उसी के कारण ये किया गया है। पर्यटन मंत्रालय ने हाल ही में भारत के विभिन्न हिस्सों में फंसे विदेशी से पर्यटकों की सहायता के लिए किस पोर्टल का शुभारंभ किया गया है? तो जो भी लोग फंसे हुए हैं उनके लिए stranded in India के लिए ये पोर्टल चालू किया गया है। अगला क्वेश्चन है अर्थ आवर जो कि आपका 2020 का थीम क्या रखा गया है? इसका थीम रखा गया है जलवायु परिवर्तन और सतत विकास। जलवायु परिवर्तन और सतत विकास इसका थीम है। हाल ही में किस IIT के इंडस्ट्रियल डिजाइन सेंटर ने एक पोर्टेबल UV sanitiser विकसित किया है जो वॉलेट, पर्स और अन्य छोटी वस्तुओं को जो भी वस्तुएं हैं उनको जीवाणु रहित बना सकता है। तो ये डेवलप किया गया है IIT Bombay के द्वारा। कौन सा देश ने मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट MIT ने यहाँ पे दिया गया है, Massachusetts institute of technology MIT है, इसके जो भी शोध करता है उन्होंने एक अध्ययन में बताया है कि मानसून के समय कोविड-19 का प्रभाव कम हो सकता है। तो ये आपका अमेरिका में है, अमेरिका के ये इंस्टीट्यूट है जिसके कारण जो बताया गया है कि जो कोविड-19 है ये मानसून के समय थोड़ा सा इसका प्रभाव कम हो सकता है।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने कॉरपोरेट दिवालियापन की कार्रवाई शुरू करने हेतु प्रारंभिक सीमा यानी इंसॉल्वेंसी थ्रेशोल्ड 1 लाख रुपए से बढ़ाकर कितने करोड़ रुपए करने की घोषणा किया है? तो 1 लाख रुपए से बढ़ाकर ये 1 करोड़ करने वाला है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में शोधकर्ताओं ने किस देश के मिगुसा में पाए गए एक प्राचीन जीवाश्म के विश्लेषण के आधार पर पता लगाया है कि मानव हाथों का विकास किस प्रकार हुआ? तो ये कनाडा का जो भी शोधकर्ता है इन्होंने ऐसा बताया है कि मानव के हाथों का विकास कैसे हुआ था। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में कौन से संस्था ने कोविड-19 के गंभीर रूपों से बीमार रोगियों के इलाज के लिए रक्त प्लाज्मा उपयोग करने को मंजूरी दी है? तो रक्त प्लाज्मा यूज किया जा रहा है यूएस फूड और ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा। इसमें क्या होता है कि जो भी लोग जो कोविड-19 से ठीक हो जाते हैं उनका ब्लड लेकर दूसरे व्यक्ति के ब्लड में दिया जाता है जो कि कोविड-19 से संक्रमित होते हैं। अगला क्वेश्चन है, इंडिया रेटिंग्स ने 2020-21 के लिए भारतीय अर्थव्यवस्था के विकास के अनुमान को कितने परसेंट तक घटा दिया है? तो ये 3.6% घटा दिया है। अब इसका जो भारत का जीडीपी है इंडिया रेटिंग्स के अनुसार 3.6% है। हाल ही में कौन से देश के हास्य अभिनेता केन शिमुरा का कोरोना वायरस के कारण निधन हो गया? तो जापान के ये एक्टर हैं जिनका नाम है केन शिमुरा और इनका डेथ हो गया कोरोना वायरस के कारण। अगला क्वेश्चन है, रिलायंस इंडस्ट्री ने कोरोना वायरस की इस महामारी से लड़ने के लिए पीएम केयर फंड में कितने करोड़ देने की घोषणा की है? रिलायंस इंडस्ट्री के द्वारा 500 करोड़ रुपया देने की घोषणा किया गया है। पीएम केयर में ये पैसा जमा होगा जो कि कोरोना वायरस के लिए जो भी इसमें हेल्प चाहिए इसको हेल्प मिल सके। कौन सा राज्य सरकार है जिसने देश भर में लॉकडाउन के दौरान आवश्यक सेवाओं की डिलीवरी में लगे व्यक्ति को ई पास जारी करने के लिए एक मोबाइल ऐप जिसका नाम है प्रज्ञाम ये शुरू किया है? झारखंड के द्वारा। एशियाई विकास Bank यानी एडीबी के द्वारा भारतीय ढांचागत क्षेत्र के लिए कितने करोड़ डॉलर का निवेश की घोषणा की है? तो 10 करोड़ डॉलर की घोषणा किया गया है एशियाई डेवलपमेंट Bank के द्वारा। कोरोना वायरस के चलते स्थगित हुआ टोक्यो ओलंपिक्स 2020 अब अगले साल किस तारीख से किस तारीख के बीच में आयोजित होगा? तो ये जैसे कि पता है कि टोक्यो ओलंपिक्स होने वाला था और अब ये अगले साल होने वाला है 23 जुलाई से 8 अगस्त के बीच में। अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश है जिसकी वायुसेना ने 30 अप्रैल से अलास्का में आयोजित होने वाले अपने प्रमुख बहुपक्षीय हवाई अभ्यास रेड रेड फ्लैग के चरण 1 को रद्द कर दिया है? इसका नाम है अमेरिकी वायुसेना। अमेरिकी वायुसेना ने इसे रद्द कर दिया है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में G20 समूह के देशों द्वारा कोविड-19 महामारी से निपटने के लिए तथा अंतर्राष्ट्रीय सहयोग की दिशा में G20 virtual समिति का आयोजन कराया गया। तो ये किस देश के द्वारा इस बार आयोजित किया गया था? इस बार सऊदी अरबिया के द्वारा आयोजित कराया गया था। हाल ही में भारत और कौन सा देश ने 15,295 करोड़ रुपए के रेल परियोजनाओं पर हस्ताक्षर किया है? ये जापान के द्वारा कराया जा रहा है। केंद्र सरकार द्वारा घोषित राहत पैकेज में महिला एवं महिला स्वयं सहायता समूह को दीनदयाल राष्ट्रीय आजीविका मिशन के तहत कितने लाख रुपए तक की जमानत मुक्त ऋण दिए जाएंगे? तो इसमें 20 लाख रुपए दिया जाएगा लोन के रूप में महिलाओं को। केंद्र सरकार ने कोविड-19 से निपटने के लिए लगे स्वास्थ्य कर्मियों के लिए किस योजना के तहत बीमा कराने की मंजूरी दी गई है? तो जो भी वैसे पर्सन हैं जो स्वास्थ्य कर्मियों से रिलेटेड हैं तो उनको प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत बीमा कराया जाएगा, ताकि अगर उनका इलाज करते समय कोई भी अगर दुर्घटना होती है तो उनके परिवार वाले को पैसा मिल सके। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कोविड-19 महामारी से निपटने के लिए कितने अरब डॉलर के पैकेज की घोषणा की है? तो 2000 अरब डॉलर का इसमें घोषणा किया गया है अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने कोरोना वायरस महामारी के मद्देनजर रक्षा उत्पादन अधिनियम लागू किया है? तो ये अमेरिका के द्वारा किया गया है। वित्तीय मंत्रालय ने केंद्रीय बजट 2020-21 में क्वांटम टेक्नोलॉजी और एप्लीकेशन पर आधारित राष्ट्रीय मिशन के तहत कितने वर्ष के लिए 8,000 करोड़ रुपए खर्च करने की घोषणा किया है? तो ये 5 वर्ष के लिए किया जाएगा। हाल ही में कौन से शहर में स्थित स्वास्थ्य क्षेत्र की एक निजी कंपनी है जिसका नाम है माई लैब, इसने कोविड-19 के परीक्षण के लिए टेस्टिंग किट बनाने की मंजूरी दिया है? ये पुणे में स्थित है। हाल ही में कौन से देश ने भारत पर भरोसा दिया है कि एलपीजी गैस की सप्लाई में कोई कमी नहीं होगी? ये सऊदी अरबिया है, सऊदी अरब के द्वारा बताया गया है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? राजस्थान दिवस ये मनाया जाता है 30 मार्च को। राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत। अगला क्वेश्चन है, वह राज्य जिसने कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए टीम 11 नामक एक कमेटी बनाया है, जिसमें समितियां होंगी, लोग ऑफिशियल होंगे इस राज्य के, और ये बनाया गया है उत्तर प्रदेश के द्वारा। और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ और राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। तो ये हमारा आज का पार्ट फर्स्ट वीडियो था, जिसमें हम लोगों ने करंट अफेयर के जो अप्रैल मंथ का वन लाइनर क्वेश्चन था, इसमें हम लोगों ने 70 से ज़्यादा क्वेश्चन करने की कोशिश किया है। जल्द ही इसका पार्ट सेकंड आने वाला है। तो वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। Thanks for watching this video.